हेलो फ्रेंड्स जैसा कि आपको पता है कि यूट्यूब अर्निंग का एक बेस्ट प्लैट्फोम है आप यहाँ पर घर बैठे बैठे अच्छी इंकम अर्न कर सकते हैं तो इसके लिए सबसे पहले आपको एक नया जीमेल अकाउंट बनाना होता है अगर आपका अल्रेडी कोई जीमेल अकाउंट है तो ठीक है बर ज्यादा बैठे है कि आप एक नया जीमेल अकाउंट क्रियेट करो और फिर अपना यूट्यूब चैनल बनाओ यूट्यूब चैनल बनाने के बाद अगर आपके चैनल पर 1000 सब्सक्राइबर्स और 4000 वोचार्स कम्प्लीट हो जाते हैं और आप यूट्यूब की टर्म्स एंड कंडिशन को सैटिस्फाई करते हैं तो आप मोनेटाइजेशन के लिए अप्लाइ करते हैं अगर आप सारी टर्म्स एंड कंडिशन सैटिस्फाई कर देते हैं तो आपका जो YouTube चैनल है वो monetize हो जाता है और अगर आप regular basis पर YouTube पर continue रहते हैं तो आप YouTube पर अच्छी income कर सकते हैं तो इसके लिए सबसे पहले आपको एक नया Gmail account गनाना है इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कैसे आप अपना Gmail account create कर सकते हैं और फिर उस basis पर कैसे आप अपना एक YouTube चैनल create कर सकते हैं तो complete details step by step मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊंगी ताकि आपको सारे steps clear हों अगर आपको फिर भी कोई doubt होगा तो आप comment section में पूछ सकते हैं तो complete steps जानने के लिए आप मेरी वीडियो को end तक जरूर देखें तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं तो नया Gmail account बनाने के लिए आपने सबसे पहले YouTube ओपन करना है यहां आपके पास corner पर photo वाला icon आपको show होगा आपने इस option पर click करना है यहां आपके पास add account का option आएगा आपने इस option पर click करना है तो यहां आपने अपना Gmail account create करना है इसके लिए आपके पास option आएगा create account का आपने इस option पर click करना है यहां आपके पास two options हैं for myself और for business purposes हम यहां अपने लिए Gmail account बनाना चाहते हैं तो इसलिए हम यहाँ पर myself वाला option select करेंगे तो इस page पर आप सबसे पहले अपना first name एंटर करोगे then आपके पास surname का option आएगा surname optional है अगर आपका कोई surname है तो ठीक है otherwise आप इस option को skip भी कर सकते है name और surname एंटर करने के बाद आपने यहाँ next के option पर click करना है तो अब आपके पास यहाँ पर birthday और gender एंटर करने का option आएगा मैं यहाँ पर अपनी date of birth एंटर करूँगी और gender में female select करूँगी और next के option पर click करना है अब आपके पास यहाँ पर कुछ Gmail account suggestion में आएगे आप यहाँ से कोई भी Gmail account select कर सकते हैं अगर आप इन में से कोई भी Gmail account select नहीं करते तो आप यहाँ पर अपना एक new Gmail account भी बना सकते हैं इसके लिए आपने यहाँ create your own Gmail address वाले option पर click करना है मैं यहाँ अपना Gmail address खुद से create करना चाहती हूँ तो इसके लिए मैं यहाँ पर create your own Gmail address पर click करूँगी तो यहाँ मैं अपने according अपना Gmail address एंटर करूँगी अगर मेरा यह Gmail address एविलेबल होगा तो यहाँ पर show हो जाएगा otherwise यहाँ पर मुझे दोबारा Gmail address चूज करना पड़ेगा मेरा यहाँ Gmail address show हो गया है then मैं यहाँ अपना password set करूँगी password में आपने upper letter, lower letters, special characters और numbers को include करना है इससे आपके channel को कोई भी hack नहीं कर सकता यहाँ मैंने अपना password set कर लिया है password set करने के बाद आपने यहाँ पर next के option पर click करना है यहाँ आपने yes I am win वाले option पर click करना है then आपने next के option पर click करना है अब terms में आपने iagri के option पर click करना है तो आप यहाँ देख सकते हैं मेरा Gmail account यहाँ पर बन चुका है अब आपने right hand side में photo वाले icon पर click करना है और आप यहाँ देख सकते हैं मेरा Gmail account यहाँ से log in हो गया है यहाँ आपने your channel पर click करना है और यहां आप अपने चैनल का नेम एंटर करोगे और आप यहां अपने चैनल का प्रफाइल फोटो भी लगा सकते हैं means आप यहां पर लोगो सिलेक्ट कर सकते हैं तो आप यहां गैलरी से कोई भी फोटो सिलेक्ट कर सकते हैं अगर आप लोगो बनाना चाहते हैं तो वो भी आप अपने चैनल का लोगो बना कर भी यहाँ पर लगा सकते हैं यहाँ आप अपने चैनल का नेम एंटर करोगे अब यहाँ आपने हैंडल चूज करना है YouTube आपको हैंडल दे देता है हैंडल मींज कोई भी add the rate लगा कर आपके चैनल को सर्च कर सकता है और अगर आप किसी की भी वीडियो पर कमेंट करते हैं तो आपका हैंडल ही वहाँ पर शो होता है तो यह हैंडल YouTube में हमें दे दिया है मैं इसे ऐसे ही रहने देती हूँ और create चैनल पर क्लिक करूँगी और आप यहाँ देख सकते हैं मेरा चैनल यहाँ पर बन चुका है अब आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस यहाँ पर शो होगा मैं यहाँ आपको सारी सैटिंग्स बताऊंगी सबसे पहले आपने यहाँ लोगो या फिर बैनर लगाना है लोगो में आप अपनी फोटो भी लगा सकते हैं अगर आप एक यूनिक लोगो लगाना चाहते हैं तो आप यहाँ पर वो भी लगा सकते हैं इसके लिए आपने यहाँ पर पैंसिल वाले आइकन पर क्लिक करना है और प्रोफाइल फोटो में आप यहाँ पर गैलरी से फोटो सिलेक्ट कर सकते हैं और यहां आप एक banner लगाएंगे इसके लिए आपने यहां camera वाले option पर click करना है और यहां आपके पास banner चूज करने का option आएगा आप यहां gallery से भी banner चूज कर सकते हैं अगर आप banner बनाना चाहते हैं तो आप वहाँ पर बना कर भी लगा सकते हैं मैं यहां कोई भी photo चूज कर ल साथ लेटिड है जो भी डिटेल्स आप description में एंटर करोंगे वो सारी डिटेल्स आपको अब आउट वाले option में शो होगी जैसा कि आप यहां देख सकते हैं यहां पर आपके चैनल की सारी डिटेल्स मैंशन है तो आपको यहां पर क्लिर होगा कि कैसे आप अपने YouTube चैनल पर logo एड़ कर सकते हैं, banner एड़ कर सकते हैं, description एड़ कर सकते हैं यानि कि आपको सारे steps clear होंगे, अगर आपको फिर भी कोई doubt है तो आप comment section में पूछ सकते हैं, तो this is the end of my video अगर आपको मेरी video अच्छी लगी हो, तो please मेरी video को like करें और मेरे channel को subscribe करें, thanks for listening and thank you everyone